नमस्कार आप देख रहे हैं पटना निउज 24 आज है हम लोग भैरो गोज में और यहां पे नराइनी प्रेस कलब का बैठक हुई है जानते हैं अध्यक जिसे किन किन मुद्णों पे बात हुई है और कैसे कैसे निर्देश भिये गया है सर आज भैरो गंज में नराइनी प्रेस कलब का बैठक किया गया है जिसका मेन एजेंडा यही है कि दुमरिया के प्रभात खबर के फत्रकार नरेंद पांडे जी का बाइक गाड़ी आँवा जो है 48 साथ 2022 को रात में जो है चोली हो गया उसके बाद इनों नराइनी प्रेस में उसके बाद FIR दर्ज भी हुआ च्यार दिन के बाद इनके तरवाजे पर बगा ठना द्वरत और अनुसंधान किया गया उसके बाद कल जो है हम खुट ठना प्रवारित हमने बात किया उन्होंने कहा कि दो चार दिन का समय दिया जाए मैं देखता हूं अगर गाड़ी को है कहा का च्वर ले गया है कैसे ले गया है उसको हम पता करते हैं उन्होंने अपनी बात कहा कि तक तक हमारा नहीं आपका है पता करना तो मैं सभी साथियों से आगरा किया है कि अगर दो-चार दिन में बगहा थनव परभारी द्वारा नरेन फांडे जी का बाइक का अगर आता पता नहीं चलता है तो उगर होके हम सभी साथी अनमंडल और बगहा एसपी महोदेग को हम भी क्यापन देंगे और ग्यापन देने के बाद हम केंडिल मार्ज करेंगे और पूरा प्लोद करेंगे पत्रसाशन का कि पत्रकार सुरक्षित नहीं है पत्रकारों की बाइक जब चोरी होगी तो आम पबली का क्या किसी सी बन पाएगा जी सर आप यहां आजाईए जो आज जो पाने जी की पाइक चोरी हो गई है उसके उपर खास करके नारायनी प्रेस क्लब का बैठा का पी से ठ्यान रहा आप क्या चाहते है कि पत्रकारों की चीजे सेफ रहे उनकी सुरक्षा रहे और क्या संदेज देना चाहेंगे परसासन नारायनी प्रेस क्लब के संस्ताफक होने के राते मैं बगात थाना परवारी को अगा करना चाहता हूँ 24 गंटे के अंदर अगर उनका मुट्साइकी परामक नहीं हुआ करते हैं कि यह मैंसेज उनका पहुचे और जल चल करवाई लें और इस तरह की घटना दुबारा ना हो यह खबर देने से सत्कुदीन अंसारी फैरोगर्स से जाएगे करते हैं नही दोता करते हैं करते हैं जनका है अंसारी है झाल झाल